हेलो बच्चों, आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel SCI KRISHI SANSTHAN पे, और मैं हूं आपका सत्येंद्र सिंह। आज हम बात करने वाले हैं बहुत ही महत्वपूर्ण चैप्टर के बारे में जिसका नाम है PLANT PATHOLOGY। हिंदी में जैसे बोलते हैं पादप रोग विज्ञान। सबसे बड़ा टॉपिक मैं इसलिए बोलना चाह रहा हूँ इसको क्योंकि जो बच्चे पेपर देने जाते हैं तो उनकी सबसे बड़ी समस्या ये होती है, सर हमें हॉर्टिकल्चर याद हो जाता है, हमें एग्रोनॉमी याद हो जाता है, हमें चलो टिपिकल सेक्शन है एग्रोनॉमी में, फसल उत्पादन में फिर में रट लेते हैं, इसकी ये स्पीसीज है, कई चीज़ें हैं, पर सर हम ये आइडेंटिफाई नहीं कर पाते हैं कौन सी फसल में कौन सा रोग होगा, और रोग अगर ये है तो ये रोग किसने किया है, कवक ने किया है कि जीवाणु ने किया है, फंगस ने किया है कि बैक्टीरिया ने किया है, किसने किया है, डिसीज़ के बारे में नहीं मालूम पड़ता। और मालूम पड़ जाए तो हमें ये नहीं मालूम जी इसका नाम क्या है। तो इस वजह से बच्चे लोग पढ़ तो लेते इस चैप्टर को, पर आउटपुट जो निकलना चाहिए वो नहीं निकलता है। तो बेटा आज मैं इतनी बड़ी, अ, ट्रिक आपको बताने वाला हूँ। ट्रिक इन द सेंस एक मेहनत है व्यक्ति की और कुछ नहीं है। आपको ऐसे तरीके बताने वाला हूँ मैं आज जिसके द्वारा आप आज के बाद, हालांकि लेक्चर पहला है पैथोलॉजी का, इसके पूरे पांच लेक्चर हैं, पांच लेक्चर में डिवाइड किया हूँ, पर यकीन मानना पहले लेक्चर में ही आप ये जजमेंट करना स्टार्ट कर देंगे प्लांट देखकर कि इसमें ये बीमारी है। अगर बीमारी नहीं भी देखी आपने फिर भी सुनकर, अच्छा प्लांट का नाम बताइए, अच्छा ये प्लांट है, अच्छा आप ये बोल रहे हैं तो ये रोग इसने किया होगा, इतना तक जजमेंट कर लेंगे। तो प्लीज़ बेटा पूरी वीडियो देखें, आपको पूरी वीडियो देखने के बाद बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। एग्ज़ाम कोई भी हो, आपका लेवल कोई भी हो, ये क्लास सभी के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। तो बेटा क्लास का नाम है आज पादप रोग विज्ञान। देखते हैं हम कैसे डिवाइड करेंगे। अच्छा, बहुत से लोग बोलते हैं इसको प्लांट साइंस या PLANT PATHOLOGY। मैं लिख देता हूँ पादप माने प्लांट, नो डाउट प्लांट, और रोग माने पैथो, भैया डिसीज माने होता है। हम इसको एक काम करो, हम डिसीज लिख सकते थे, पर चूंकि लैटिन में रोग को बोलते हैं पैथो, तभी तो बना पैथोलॉजी, रोग माने पैथो, विज्ञान माने लॉजी, तो ये नाम पड़ गया PLANT PATHOLOGY। पर बेटा और अच्छा नाम देखें इसका, देखो जब आपने रोग को पैथो बोल दिया तो प्लांट को फाइटो बोल दो ना। हम बता तो चुके हैं आपको भैया, क्योंकि ना पौधे का लैटिन में नाम होता है फाइटो और रोग को अपन बोल ही चुके हैं पैथो। तो भैया इसका नाम अगर अपन ऐसे करते हैं फाइटोपैथोलॉजी तो क्या दिक्कत है। तो सही में हमारा ये टॉपिक है फाइटोपैथोलॉजी। और बेटा ये वर्ड जो हम पूरी बात कर रहे हैं, जो कोई पूछ ले आपसे कि पादप रोग विज्ञान कौन सी भाषा का शब्द है, तो ये बेटा कौन सी भाषा का शब्द है, ग्रीक भाषा का शब्द है।
और इसके पिता कौन है, कोई बोल दे आपको फादर ऑफ फाइटोपैथोलॉजी, तो इसके पिता हैं, आप ध्यान से सुन लें इसके, इनके पिता है हेनरिच एंटोन डी बेरी। आपने इतना नाम सुना होगा, एंटोन डी वेरी, ये इनके पिता हैं। मैं हिंदी में लिख देता हूँ, जो मतलब हिंदी मीडियम वाले हैं बेटा, हम इनको बोलते हैं हेनरिच, शॉर्ट में अगर बात करें तो Anton de Bary. Anton de Bary किसके पिता हैं बताइए बेटा? तो एंटोन डी बेरी पिता हैं फादर ऑफ फाइटोपैथोलॉजी। और बेटा ये नाम यही नहीं आ रहा, ये एक जर्मन साइंटिस्ट हैं, जर्मन से बिलोंग करते हैं, ये एक जर्मन साइंटिस्ट हैं। और ये केवल इसके ही पिता नहीं है, ये इसके अलावा मॉडर्न माइकोलॉजी, मॉडर्न माइकोलॉजी के भी पिता हैं। तो इसको दो जगह नाम आप सुनेंगे, एक सुनेंगे फादर ऑफ फाइटोपैथोलॉजी और एक जगह आप सुनेंगे मॉडर्न माइकोलॉजी। अब आप बोलेंगे माइकोलॉजी क्या है, तो माइको बेटा बोलते हैं, माइको को बोलते हैं फंगस माने कवक, माइको माने बेटा क्या, फंगस, तो माने और लॉजी माने विज्ञान, तो माने फंगस विज्ञान माने कवक विज्ञान। अगर आधुनिक कवक विज्ञान की बात करें या फिर father of pathology, plant science, plant disease की बात करें तो उसके पिता बेटा है कौन, Anton de Bary, German scientist Heinrich Anton de Bary. ठीक है, अब हम आपसे ये बात कर रहे हैं कि डिसीज क्या होता है। तो देखो भाई डिसीज पढ़ रहा है, रोग माने डिसीज, अगर अंग्रेजी में बोलते हैं तो दिस इज ए डिसीज, ऐसा ही है ना। अब मैं बात कर रहा हूँ डिसीज का मतलब क्या है, पूरी बात सुनना आप, जहाँ दिक्कत हो वह टोक देना, टोकने का मतलब आप कमेंट बॉक्स में लिखना, मैं और सुधार करूँगा, कोई दिक्कत नहीं है। दुनिया में हर व्यक्ति में इम्प्रूवमेंट का गुण प्रॉपर्टीज़ होनी चाहिए, चाहे वो टीचर हो चाहे स्टूडेंट हो। आपको तरीका, आपको मेथोडोलॉजी, आपको कोई भी अच्छी लगे तो उसको भी लाइक करें, कमेंट करें, कुछ कमी हो उनको भी बताएं, हमारे लिए दोनों ही महत्वपूर्ण हैं। जितना महत्वपूर्ण मॉर्निंग है, सुबह होती है, उतनी ही महत्वपूर्ण रात भी होती है। अगर आपको कुछ लगता है और सुधार हो सकता है वॉइस में, लाइट में, साउंड में, कुछ भी चीज़ में, आप मुझे पर्सनल बोल सकते हैं, आप कमेंट कर सकते हैं, मैं सुधार करूँगा। ठीक है, मेरा उद्देश्य रहेगा बस आपकी क्लास को बहुत बेहतर किया जाए। इसके लिए हम जल्दी ही एक नए प्लेटफॉर्म को लेके आ रहे हैं ऑनलाइन में ही, अब उसको अभी बोलूँगा नहीं। खैर अभी हम पढ़ रहे हैं डिसीज। अब देखना डिसीज क्या होती है। अगर आप समझदार थे तो आपने महसूस किया होगा कि डिसीज में दो शब्द हैं, एक है डिस, एक है ईज।
अगर मैं इसको पूरा खोल के देखूं तो मुझे ऐसा महसूस हो रहा है डिस प्लस ईज। अरे दो शब्द हैं, माने आगे जोड़े गए शब्द को बोलते हैं आप लोग प्रीफिक्स। आप क्या बोलते हैं आगे शब्द जोड़ते हैं उसको? प्रीफिक्स। भैया कुछ ऐसे प्रीफिक्स हैं, वो प्रीफिक्स दो तीन आप हम बात बता दूं। जैसे एक प्रीफिक्स वो हुआ ए, एक प्रीफिक्स हुआ नॉन, एक प्रीफिक्स हुआ डिस। ये कुछ ऐसे आगे जोड़े वाले, आगे जोड़े जाने वाले शब्द हैं, अगर ये किसी शब्द के आगे आ जाते हैं तो उसका अर्थ का उल्टा हो जाता है, माने अर्थ का अनर्थ। मैं एग्जांपल देता हूँ, जैसे ईज है, आप ईज को आज ही मोबाइल में डिक्शनरी में देखें ई ए एस ई, तो ईज का मतलब निकलता है हैप्पी, प्रसन्न, खुश, एंथुसियाज्म, <clears throat> एनर्जेटिक, मतलब अच्छी बातें सब निकल रही हैं। लेकिन जैसी ईज हैप्पी, खुशी, प्रफुल्ल में अगर डिस जोड़ दिया, अब क्या होगा? बीमार, दुखी, रोग बन गया ना। तो इसका मतलब इसकी ऐसे एडवांटेज, लाभ, आगे डिस और जोड़ दिया, डिसएडवांटेज, हानि हो गया। तो ये डिस हुआ, ए हुआ, नॉर्मल माने सामान्य, एबनॉर्मल ए जोड़ दिया, असामान्य। किसी चीज में सिम्टोमेटिक लक्षण, अभी बहुत चल रहा है कोरोना बीमारी में ये वर्ड सिम्टोमेटिक माने लक्षण आ रहे हैं तो सिम्टोमेटिक सिम्टम, और एसिम्टोमेटिक ए जोड़ दिया, बिना लक्षण। तो मतलब ए जोड़ने से कितना शब्द सिम्टोमेटिक लक्षण, एसिम्टोमेटिक बिना लक्षण, लक्षण ही खत्म हो गया उसके। तो ए हुआ, नॉन हुआ, डिस हुआ, ये शब्द ऐसे हैं अगर जे आगे आ जाए तो अर्थ उल्टा हो जाएगा। इसका मतलब है ईज अच्छा शब्द था, आगे ये जोड़ दिया, या यूं समझते समझ सकते थे डिस आ गया माना उल्टा शब्द हो गया, इसका मतलब ये अच्छा शब्द होता होगा, बिल्कुल राइट। हालांकि ये साइंटिफिक डेफिनेशन नहीं है, साइंटिफिक डेफिनेशन बहुत से लोगों ने बात की है, एंटोनी डी वेरी भी बहुत बार बोले हैं, लेकिन एक साइंटिस्ट का अच्छा नाम आ रहा है आर्नन, इनके बारे में सुन लो एक बार। इनके अनुसार बीमारी या रोग क्या है? तो इनके अनुसार रोग पौधे की बात करें या जीवन की या पशु की बात करें या जंतु की बात करें, तो ये बोलना चाह रहे थे कि रोग जो है पौधे या जीव जंतुओं की उपापचयी क्रियाओं में होने वाला व्यवधान है, रुकावट है। अब ये मेटाबॉलिज्म क्या पढ़ चुके हैं, मेटाबॉलिज्म क्या होती है। मेटाबॉलिज्म और उपापचयी क्रिया दो टाइप की थी, आपको ध्यान आ रहा होगा, एक तो कैटाबॉलिक, एक एनाबॉलिक। कैटाबॉलिक माने तोड़ने वाली, जैसे श्वसन आदि आता है कैटाबॉलिक में, इन्हें बोलते हैं विघटनकारी क्रियाएं, और एनाबॉलिक में निर्माणकारी क्रियाएं जैसे प्रकाश संश्लेषण आदि। अब पौधे में क्या हो रहा है, सोचिए, अब हम में बीमार हैं, हम लोग तो बोल सकते हैं ना कि हमें ये कुछ है, भूख लगी है, प्यास लगी है, हमें दर्द हो रहा है, गर्म सिर है, पेट में दर्द है, कुछ भी बीमारियों को बता देंगे। पर पौधे में कैसे मालूम पड़ता है? पौधे में लक्षण से मालूम पड़ता है कौन सी बीमारी से ग्रसित है। और तो उसके अंदर जो अंदर होने वाले वो उपापचय क्रिया में जो व्यवधान है, रुकावट है, या यूँ कहें सामान्य दशा में होने वाले हानिकारक परिवर्तन, ऐसे ही बोल सकते हैं। सामान्य पौधा था, उसमें कोई ऐसे चेंजेज हुए जो निगेटिव थे, मुरझा गया, पत्ती पीली पड़ गई, कम हाइट रह गई, फली में कोई रोग लग गया, फली पीली से काली पड़ गई, फल में कुछ लग गया, तो दिस इज ए सामान्य दशा में होने वाले हानिकारक परिवर्तन, ऐसे बोल सकते हैं आप। या तो यूँ बोल लो शरीर के अंदर होने वाली उपापचय क्रिया में व्यवधान, या यूँ कह लो सामान्य दशा में होने वाले हानिकारक परिवर्तन को हम कहते हैं रोग। अचानक परिवर्तन मत बोल देना, यानी आप बोल दो सामान्य दशा में होने वाले अचानक परिवर्तन। अचानक परिवर्तन को बोलते हैं अपन क्या, म्यूटेशन, उत्परिवर्तन। उत्परिवर्तन विज्ञान के पिता है ह्यूगो डी व्रीज, बोला बात हो जाती है। अगर आप ये बोल देंगे सामान्य दशा में होने वाले लंबे कार्यकाल में होने वाले परिवर्तन, जे एवोल्यूशन हो जाएगा, उद्विकास की बात हो जाएगी, इसके पिता लैमार्क डार्विन। यहाँ ना तो लंबे समय परिवर्तन हो रहा है, ना अचानक परिवर्तन हो रहा है, सामान्य दशा में होने वाले हानिकारक परिवर्तन ये बोल रहा हूँ मैं, ना तो अचानक ना दीर्घकालीन। दीर्घकालीन कोई चेंजेस है, लंबे लॉन्ग टर्म चेंजेस है तो वो एवोल्यूशन। अचानक सडनली चेंज हो गया म्यूटेशन, ना तो म्यूटेशन की बात कर रहे हैं हम, ना या एवोल्यूशन की बात कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं पैथोलॉजी डिसीज की बात कर रहे हैं। तो शॉर्ट में दो डेफिनेशन, या तो उत्पर या तो सामान्य दशा में होने वाले चेंजेस, हानिकारक चेंजेस, वो भी चेंजेस तो पॉजिटिव भी हो सकते हैं, हानिकारक चेंजेस या फिर उपापचयी क्रिया में होने वाले व्यवधान को रोग कहते हैं। <clears throat> ये बोला आर्नन ने। तो ये बोलना चाह रहे थे रोग दो प्रकार के होते हैं बेटा। अगर आपको कारक मालूम है या जे मालूम है कारक कैसा है, तो इस प्रकार से रोग दो प्रकार के होते हैं कारक के आधार पे। एक होता है संक्रामक रोग और बेटा एक होता है असंक्रामक रोग। ध्यान से सुनना, यहां भी आपको थोड़ा कॉन्सेप्ट समझ में आएगा। अब आप पहले क्वेश्चन अगर आया इनमें से कौन सा रोग संक्रामक है, तो ये भी अच्छा क्वेश्चन है। तो कैसे पहचानेंगे? सिंपल सी बात है भैया, अगर कोई कारक आपको मालूम है और वो कारक जीवित है या सक्रिय कारक है, एक्टिव है, ऐसे रोग को बोलते हैं संक्रामक रोग। और अगर जो कारक जो रोग फैला रहा है वो अजीवित है, अजीवित बोले तो भौतिक है, तो ऐसे रोग को बोलते हैं हम क्या? असंक्रामक।
जीवित है। अब ये कैसे पता जीवित है क्या जीवित है, ये तो सब जानते हैं ना। ऐसे क्वेश्चन आ गया, ये रोग आपको मालूम था फंगस से हो रहा है, जीवाणु से हो रहा है, वायरस विषाणु से हो रहा है, नेमेटोड सूत्रकृमि से हो रहा है, माइकोप्लाज्मा से हो रहा है, प्रोटोजोआ से हो रहा है। तो आपको नहीं मालूम प्रोटोजोआ, माइकोप्लाज्मा, ये जीवाणु विषाणु जीवित चीज़ें हैं, आपको मालूम है ना। आपको मालूम था ये रोग जीवाणु, आपको मालूम था कि आलू का अगेती अंगमारी कवक से हो रहा है, अभी नहीं मालूम, मैं बता रहा हूँ माना कि आपको मालूम था अंगमारी कवक से हो रहा है, कवक क्या जीवित तो कैसा रोग है वो, संक्रामक रोग, बात खत्म। अगर कोई रोग अजीवित कारक माने भौतिक कारक, भौतिक कारक कैसे, जैसे आपको मालूम पड़ा वो रोग हुआ वो प्रदूषित वायु से हुआ, या फिर अधिक तापमान या कम तापमान की वजह से हुआ, या फिर वो पोषक तत्व की कमी से हुआ। आपको बोल दिया कि फूल गोभी का विपटेल बीमारी, सबको मालूम है विपटेल बीमारी फूल गोभी में करता है एम ओ, एम ओ माने molybdenum. Whiptail disease in cauliflower due to deficiency of M O, molybdenum. अब आपको मालूम था एम ओ माने तत्व है, तत्व की कमी से विपटेल हो रहा है, तो तत्व तो किसमें आजीवित कारक में आ गया ना, तो कैसा रोग है, असंक्रामक रोग। आपने बताया कि black tip of mango, mango में जो आम का ऊपरी पत्ती, ऊपरी सिरे का काला हो जाना ब्लैक टिप, जे आपको मालूम था ये होता है प्रदूषित वायु से। अब आपको एयर का मालूम है पॉल्यूशन से होता है, ये प्रदूषित वायु से होता है, आपको ये मालूम है इससे वजह से होता है। अब बताओ क्यों नहीं पहचान पाएंगे ये कौन सा है, संक्रामक या संक्रामक असंक्रामक है कि नहीं। तो बस यहाँ पे अभी मैं ये नहीं बताया मैं आपको, टेंशन मत लो कि आप अभी सोचें हमें तो मालूम नहीं था आपने बता दिया तो, अरे टेंशन अभी मैंने ये बताया कि इस आधार पे अगर बताया जाए, अगर आपको मालूम है ये जीवाणु कर रहा है तो कौन सा है भैया जी, ये बोल रहा हूँ, आप कर लेंगे ना। मैंने बोला ये बीमारी कोई होती है वो तत्व की कमी से होती है, कौन से कर रहे हैं तत्व की कमी से, असंक्रामक। मैंने बोला कोई बीमारी जीवाणु से हो रही है तो कौन सा, संक्रामक। विषाणु से संक्रामक, नेमेटोड से संक्रामक, तापमान से असंक्रामक, प्रदूषित वायु से असंक्रामक। इतना तो मालूम पड़ गया। तो यही तो बताना चाह रहा था, जीवित सक्रिय कारक से हो रहे हैं तो संक्रामक, और अजीवित भौतिक कारक से हो रहे हैं तो असंक्रामक। इतना ध्यान रखना। यहाँ दो शब्द आ रहे हैं, फटाफट सुनो, डिसीज और डिसऑर्डर क्या होता है। कई बच्चे इनमें अंतर नहीं समझते, डिसीज और डिसऑर्डर में अंतर नहीं समझते। आप समझ लो अंतर होता क्या है इनमें। देखो डिसीज को बोलते हैं रोग जो चल रहा है, और डिसऑर्डर को बोलते हैं विकार। कई बच्चे इनको एक समझते हैं और कई बच्चे इनको समझते ही नहीं है, बोलते एक ही है। आज मालूम पड़ा कि डिसीज और डिसऑर्डर में अंतर है, यहाँ से मालूम पड़ गया। बेटा देखिए, अगर कोई रोग संक्रामक रोग है तो हम यहाँ जितने रोग अगर आप पढ़ रहे हैं जीवित कारक से फैल रहे हैं, जीवाणु विषाणु कवक आदि, सबको डिसीज में रखें, दिस इज डिसीज.
और ऐसे रोग बेटा जो पोषक तत्व की कमी से हुए हैं, अजीवित कारक से हुए हैं, प्रदूषित वायु से हुए हैं, इन्हें बोलते हैं विकार। तो हमने यहाँ जो हमने जो हेडिंग बनाई वो ऐसी बनाई जरूर है, पर वो एक तरह से ये हो सकती है और ये एक तरह से हो सकती है डिसऑर्डर माने विकार। यहाँ जो भी आएंगे हम उन्हें डिसऑर्डर में या फिर विकार में रख सकते हैं। अब क्वेश्चन यहाँ कैसे आएगा? अब क्वेश्चन आएगा इनमें से कौन सा विकार है। ये वैसे मैं क्वेश्चन बना देता हूँ, आलू का अगेती अंगमारी, मैंने बोला नींबू का कैंकर रोग, मैंने बोला बैगन में पत्ती का छोटा रह जाना, एक मैंने बोल दिया फूल गोभी का ब्राउनिंग डिसीज, ब्राउनिंग। अब सुनना, पहली बात तो अब चारों आपको माना कि नहीं आता, अगर आपको आते होते तो सुने। मैं बोला आलू आलू अगेती अंगमारी, ये करता कवक, जीवित हो गया, ये विकार नहीं है, हटाओ रोग है जी। फिर मैंने आपसे क्या बोला, फिर मैंने बोला बैंगन की पत्ती का छोटा रह जाना जो होता है माइकोप्लाज्मा से, माइकोप्लाज्मा जीवित है, इसको भी हटा दो। एक मैंने आपसे बोला नींबू कैंकर रोग, कैंकर ये जीवाणु करता है, ये भी जीवित है, हटा दो। एक ही तो बचा फूल गोभी का ब्राउनिंग। अगर आपको मालूम होता तो ब्राउनिंग रोग फूल गोभी करता है कौन, बोरोन की कमी, और बोरोन कैसा बेटा तत्व है। तो साफ सा मालूम पड़ गया चार रोग में से एक विकार है और तीन रोग हैं। तो क्वेश्चन बहुत आता है इनमें से कौन सा फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर है, कौन सा शारीरिक विकार है। अगर आपको फंडामेंटल नहीं आ रहा, अगर आपको कॉन्सेप्ट नहीं पकड़े आप, तो चार ऑप्शन होने के बावजूद भी आप समझ नहीं पाएंगे। ये पूछ क्या रहा, रोग नहीं, वो बोला फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर, वो आपसे बोला शारीरिक विकार कौन सा है। तो बेटा यहाँ से इस टाइप से क्वेश्चन आ जाते हैं। तो ये बेसिक है, आप वीडियो को दो बार यहाँ पॉज करके दो बार सुनना, आपको और समय में आएगा, ठीक है। तो यहीं पर संक्रामक जीवित सक्रिय कारक से होते हैं, डिसीज बोल सकते हैं, और संक्रामक रोग होते हैं, रोग बोल दिया मैंने पर विकार एक तरह से, ठीक है ना। ये अजीवित भौतिक कारक से होते हैं और ये, ये पोषक तत्व की कमी से हो सकते हैं, प्रदूषित वायु, प्रदूषित वायु, तापमान आदि के द्वारा हो सकते हैं। डिसीज कौन सा, असंक्रामक रोग। अच्छी तरह देख लें आप जल्दी फटाफट, जो पॉइंट अच्छे लगे उन्हें लिख भी लेना। अब बेटा ध्यान से सुनिएगा, हम कैसे पहचानते हैं कि कोई बीमारी कौन करता है और कौन सी फसल में बीमारी हो सकती है। दोनों ट्रिक पढ़ेंगे आप आज के बाद, ये भी पहचान लेंगे कि बीमारी इस फसल में हो सकती है कि नहीं। बस पूरी क्लास सुनना ध्यान से। तो हेडिंग बनी हुई है पैथोजन। पैथोजन माने देखो, पैथो माने रोग होता है, जन माने कारक। तो इस सबका मतलब हम बताते चलेंगे। पैथोजन माने रोग कारक के आधार पे रोग कितने प्रकार के होते हैं। तो देखो रोग के आधार पे रोग जन, रोग कारक के आधार पे रोग फैला सकता है कवक, जीवाणु, विषाणु, शैवाल, सूत्रकृमि, माइकोप्लाज्मा आदि। इनके आधार पर रोग पड़ रहा है, ध्यान रखना। पहली बात सुनिएगा, इन सभी में से जो बोर्ड पे लिखे हैं सभी में से सर्वाधिक रोग फैलाएगा कवक। तो मैं यहां लिख दूं सर्वाधिक, ध्यान रखना। जितनी बीमारी होती है पौधे में वे सर्वाधिक बीमारी कवक द्वारा फैलती हैं। कवक को आप फफूंद भी बोलते हैं, कई लोग फंगस भी बोलते हैं, कई लोग फंजाई भी बोलते हैं भैया। और इसको अपन लैटिन में कहते हैं माइको, हम इसको माइको भी बोल सकते हैं, माइको, MICO, माइको माने कवक। तो इस प्रकार इसके अध्ययन को माइकोलॉजी भी कहते हैं। कोई बोले बताइए कवक का अध्ययन क्या कहलाएगा? माइकोलॉजी। क्यों माइको माने कवक, फंगस तो बेटा अंग्रेजी नाम है फंजाई, हम अंग्रेजी नाम से ये स्टडी नहीं बना सकते। माइको भी बोलते हैं कवक को, दिस इज ए माइकोलॉजी। पूरी बात सुनना। अब मैं ट्रिक बता रहा हूँ बेटा आपको, यहाँ ध्यान से सुनिए कि क्या होने पर पहचान लो। मेरी पांच ट्रिक सुनना फटाफट। अगर ये शब्द किसी भी किसी भी उसमें आ जाए फसल में अधिकांश, तो सामान्य बीमारी करे कवक, वो कौन से वो सुन लें। एक है सड़न गलन, सड़न या गलन, एक अच्छा इसको बोलते हैं रॉट, अंग्रेजी नाम होगा तो रॉट होगा, हिंदी में होगा सड़न गलन होंगे। एक है उखटा माने विल्ट, एक है कंडवा माने स्मट, एक है झुलसा एवं पत्ती धब्बा, एवं अंगमारी, इसको अंग्रेजी बोल सकते हैं ब्लाइट, ब्लॉट या स्पॉट, इसको अंगमारी बोलते हैं झुलसा, ठीक है, ब्लाइट। एक ट्रिक और लिख देते हैं आप, किट माने रस्ट, RUST या गेरुई, वेरी इंपॉर्टेंट। अब सुनो ट्रिक यूज कैसे करनी है आप। पहली बात सुनो, आज के बाद फसल कोई भी हो, ये नाम सुन लो, हिंदी में नाम लिखा होगा तो ये शब्द पीछे जुड़ने चाहिए, अंग्रेजी नाम है तो ये शब्द जुड़े हो तो समझ लो वो बीमारी कौन सी है, कवक कर रहा है, बात खत्म। कितना बड़ी ट्रिक है, सुन लेते हैं इसको अप्लाई कैसे करना है। जैसे मैंने बोला आलू का अगेती झुलसा, तो झुलसा आ गया, कवक ने किया। मैंने बोला आपसे नर्सरी का आर्द्र गलन, गलन, गलन आ गया, माने कवक ने कर दिया। मैंने बोला आपसे कि चने का उखटा, उखटा आ गया, कवक ने कर दिया। गेहूं का गेरुई किट रोग, किट आ गया, कवक ने कर दिया। कितना इंपॉर्टेंट ट्रिक मिल गया हमें आज। मैंने बोला बाजरे का कंडवा रोग या जौ का खुला कंड रोग, अरे कंड या कंडवा कवक रोग। आज के बाद आपको टेंशन लेने की जरूरत है ही नहीं, बस ध्यान से मानना पड़ेगा। पर एक बात ध्यान रखना, ये ट्रिक हंड्रेड परसेंट काम नहीं आएगी, कुछ जगह इनके अपवाद भी मिल जाते हैं। पर ये मत कहना सर हमने यहाँ यूज किया यहाँ नहीं हुआ। मैं नाइन्टी परसेंट बात कर रहा हूँ। अगर आप पहली बार क्लास ले रहे हैं, पहली बार आप जद्दोजहद कर रहे हैं पढ़ाई के लिए, तो नाइन्टी परसेंट आप इतना पॉपुलर चीज़ है, हर जगह काम आ जाएगी। और जहाँ दिक्कत आएगी, अपना लेक्चर पहला है ना, पांच लेक्चर डिवाइड किया होगा, जिसने पाँच सौ लेक्चर ले लिए वो ज़िंदगी में किसी भी बुक का कोई भी क्वेश्चन हो आज के बाद कभी मिस नहीं होगा। पहली क्लास चल रही है, पहली क्लास में अपन नाइन्टी परसेंट कवर कर रहे हैं कि हाँ ये आने पर टिक कर देंगे, और आगे बढ़ रहे हैं और इसको लेबल लेके आगे चलते हैं। अब ये समझ में नहीं आ रहा सर, ये आपने ये बता दिया, ठीक है, ये शब्द आ जाए अंग्रेजी में, ऐसे मैंने बोला गन्ने का रेड रॉट, रॉट देख लिया, ठीक है, हिंदी में होता तो गन्ने का लाल सड़न, नहीं तो अंग्रेजी में रेड रॉट माना हमें इंग्लिश में नाम हो तो सही में आ जाएंगे, हिंदी में नाम हो तो सही में आ जाएंगे। अब ये तो पहचान ट्रिक बना लिया, अब इनमें लक्षण कैसे, कई बार क्या होता है पेपर में ये नहीं पूछेंगे कि गन्ने का लाल सड़न बीमारी कौन करता है, और ये पूछता लाल सड़न तो सड़न से टिक करते कवक करेगा, पर उल्टा पूछ रहे हैं गन्ने में जे जे हुआ है बताइए कौन, मतलब वो लक्षण दे देगा आपको। जरूरी है वो आपको नाम लेके बोल दे कि आलू का अग्रती झुलसा कौन करेगा, वो उल्टा करेगा, वो लक्षण दे देगा कि आलू में जे जे लक्षण हो रहा है बता कौन सी बीमारी कौन करेगा, ऐसा भी हो सकता है। उसकी प्यारी ट्रिक है, ध्यान से सुने। सड़न या गलन इसका मतलब होता है, इस रोग में पहचान क्या, लक्षण क्या मालूम है, ध्यान सुनो लक्षण क्या है। मैं यहाँ जगह मेरे पास नहीं है, मैं पूरा लिखूंगा तो बहुत तकलीफ मुझे भी होगी कि मेरी हैबिट नहीं लिखने की, ठीक है ना ज़्यादा, और आपको भी तकलीफ होगी। चलो मैं यहाँ फटाफट देखता हूँ, आप मैं हेडिंग बना दूँ लक्षण, आप इसको पूरा कर लेना, ठीक है। सड़न गलन में होता क्या है, जड़ के पास वाला भाग सड़ जाता है, बात खत्म। और ये बीमारी ज़्यादातर छोटे पौधों में देखी जाती है। और छोटे पौधे बेटा क्या होते हैं, नर्सरी में, वेरी गुड, नर्सरी में छोटे पौधे होते हैं, वे उन्हें क्या बोलते हैं, पौध, सीडलिंग्स बोलते हैं आप उन्हें। तो उनमें जब अंकुरित पौधे वहाँ जो होते हैं, देखा होगा जब छोटे छोटे पौधे नर्सरी में रखे हों और पानी आप अधिक दे दो तो आप, आप नॉर्मली आपने देखा होगा उनमें छोटे पौधे में क्या होता है, मेनली सड़ जाते हैं, गल जाते हैं, टूट जाते हैं, उसे बोलते हैं रॉट। कुछ फेमस बीमारी है वो मैं एग्जाम्पल लिख रहा हूँ फटाफट, जैसे कि नर्सरी का मैंने एग्जाम्पल, हालांकि एग्जाम्पल बहुत है पर मुख्य एग्जाम्पल, जैसे नर्सरी का आर्द्र गलन ठीक है, और गन्ने का लाल सड़न, इनको मत भूलना। आप चाहो और भूल जाना कोई दिक्कत नहीं। This is red rot अंग्रेजी में, this is damping off, damping off. अब उल्टा पूछ लेंगे, अब आपने याद किया हिंदी में नाम आर्द्र गलन, गलन होते टिक कर देते आप। अब वो पूछा कि बताओ डैम्पिंग ऑफ बीमारी कौन करेगा, तो कुछ नाम अब हमें इंग्लिश में भी आने चाहिए। तो इंग्लिश में क्या बोलते हैं बेटा, आर्द्र गलन कहो, आर्द्र सड़न कहो, बात एक ही है। कौन क्या बोलते हैं, डैम्पिंग ऑफ कौन करेगा, क्या बोलते हैं उसको, सड़न गलन। इसमें क्या होगा लक्षण में, पौधे का जड़ वाला भाग, तने वाला भाग, जो वो भाग जो भूमि के पास हो, कुछ भाग जड़ का और कुछ भाग तने का सड़ गल जाता है। वही बीमारी कौन करेगा बेटा, कवक। उखटा में आ जाइए, इसे विल्टे बोलते हैं। इसमें लक्षण क्या है, मैं लक्षण सुने ध्यान से, अलग पेन यूज करता हूँ। चलो लक्षण, लक्षण उखटा में ये होता है कि जब पौधे में पानी की कमी हो जाती है, आप बताएं जब पौधे में पानी कम हो जाएगा तो सबसे पहले किस असर पड़ेगा, जड़ को। और वो जड़ से स्टार्ट होके जब पौधा कमजोर हो जाएगा, पानी कम हो जाएगा, तो जड़ें कमजोर होना स्टार्ट होंगी। जब जड़ें प्रॉपर नहीं होंगी, पानी ले पाएंगी, तो उसका असर पूरे पौधे में होकर पूरी शाखा में जाएगा। तो बस ऐसा रोग बताइए जो जड़ से शुरू होके पूरे पौधे में फैल जाता है, वो है उखटा। और जैसे एग्जाम्पल दो, अरे कुछ भी एग्जाम्पल हो, उखटा लगा हो, जैसे चने का उखटा रोग, जैसे बैगन का उखटा रोग, गन्ने का उखटा रोग, तो अरहर का उखटा रोग, बस आगे पीछे क्या लगा हो, उखटा। Wilt of gram, wilt of brinjal, wilt of sugarcane, wilt of pigeon pea. अंग्रेजी नाम होगा तो विल्ट जोड़ देना, हिंदी नाम है तो उखटा। समझ में आ गया ना, कितना आसान था एग्जाम्पल बताना, लक्षण बताना, ठीक है। कंडवा, कंडवा का लक्षण सुने, इसका लक्षण क्या है सुनिएगा ध्यान से। अंग्रेजी में बोलते हैं स्मट। और इसमें होता क्या है, इसमें ये बीमारी ऐसे पौधों में होगी, ध्यान से सुनना, जिनमें बालियां हों। बाली माने दाने हों। दाने किसमें होते हैं? बाजरा में, जौ में, ज्वार में, गेहूं में, राइट। तो क्वेश्चन ये आता है, जैसे ही गेहूं की बाली आपने देखी होगी कई बार, गेहूं की बाली हम, हम जब हाथ से मीटते हैं तो बाली में निकलने थे दाने, और दाने की जगह कभी-कभी दानों के स्थान पर ब्लैक पाउडर, काला चूर्ण मिलता है हमें। कई कई बार देखा आपने, अरे ये तो खराब है, फेंक दिया आपने। तो ब्लैक पाउडर मिला किसके स्थान पे? दाने के स्थान पे। इस बीमारी को बोलते हैं कंडवा रोग। तो इसका मतलब मैंने बोल दी क्या बीमारी टमाटर में हो जाएगी? अरे कैसे हो सकती, दाने थोड़ी निकलते हैं उसमें।
मैंने बोला क्या बीमारी आम में हो जाएगी? अरे हाउ कैन पॉसिबल, नहीं होगी। अरे ऐसी फसल ढूंढो जिसमें दाने हो, बाली हो। तो हम एक कॉन्सेप्ट थोड़े से नॉलेज से हम एक अंदाजा लगा सकते हैं क्या फसल में बीमारी हो सकती है क्या। क्वेश्चन उल्टा आ जाएगा, बताओ कौन सी फसल में कंडवा बीमारी नहीं होती? गेहूं, जौ, ज्वार, तिली, तो किसमें नहीं होगी बेटा? तिली में या नहीं होगी। या मैंने आपसे बोला गेहूं, जौ, ज्वार, अनार, अनार में नहीं होगी। तो आपने कैसे, आप एक तो पहचाना सीख गए आप, पहचानने के अलावा अगर लक्षण आ गया तो लक्षण निकलेंगे। क्वेश्चन आ गया, बताओ गेहूं की एक रोग में जिसमें गेहूं के स्थान पे, दाने के स्थान पे काला चूर्ण बन जाता, कौन सी बीमारी है, कौन करेगा? तो बीमारी के नाम भी मालूम पड़ा, कंडवा बीमारी है, और कौन करेगा कवक, ये भी मालूम पड़ गया। और क्या चाहिए, अपन लेवल बढ़ा रहा है धीरे धीरे, लेक्चर पहला आ रहा है, ठीक है। तो कुछ नाम देख लो एग्जाम्पल में, जैसे कि मैंने बोला गेहूं, जौ, ज्वार, बाजरा आदि का, और भी जोड़ लेना आप आराम से, आदि का कंडवा रोग। अब झुलसा, पत्ती धब्बा, अंगमारी, जो तो नाम से मालूम पड़ जाएंगे आपको, नाम ही है ना। आलू का अगेती अंगमारी, आलू का पचेती अंगमारी, या फिर भिंडी में पत्ती धब्बा रोग, या कोई फसल नाम दे देंगे, बैंगन में ये धब्बा रोग, या आलू में ये धब्बा रोग, धब्बा बोल दिए ना, स्पॉट बोल दिए ना, ये धब्बा नहीं बोले, धब्बा नाम दे देंगे, इस रंग के, काले रंग के, चॉकलेटी रंग के, पीले रंग के, इस रंग के। अरे रंग छोड़ो, है तो स्पॉट, है तो धब्बा, तो मैं टिक कर दिया। पर कुछ रोग यहाँ ऐसे हैं जो नाम से नहीं पता कर पाएंगे, जैसे तो लक्षण तो क्या समझ गए, इस प्रकार की बीमारी में पत्तियों पर धब्बे पड़ जाते हैं, तने पे धब्बे पड़ जाते हैं। अब धब्बे पड़ जाते हैं, बस यहाँ रुक जाएंगे दो मिनट के लिए। यहाँ हमें थोड़ी पढ़ने की आवश्यकता होगी कि अगर इस रंग के धब्बे हैं तो कौन सी बीमारी। ये मैं लेक्चर टू में आपको बताऊंगा। अगर कलर के आधार पे अगर आपको ये बोलो चिटकबरे धब्बे, छोटे धब्बे, बड़े धब्बे, छिटकवा धब्बे, धब्बे के आधार पे नाम अलग हो जाता है बीमारी का। तो ये आपको स्टडी करनी होगी, आपको लेक्चर में दूसरा लेना होगा जिसमें आपको पूरी डिटेल में बताऊंगा कि इस आधार पे कैसे पहचान लेते हैं। अभी शॉर्ट में ये सीख लिया कि धब्बे हैं तो बीमारी कर दी किसने भैया, कवक ने कर दी। और दो तीन बीमारियां क्यों मैं लिख रहा हूँ, वो बीमारी नाम से समझ में नहीं आएंगी, आप खुद देख लो। जैसे मैंने आपसे बोला, मैंने आपसे बोला जैसे मूंगफली का टिक्का रोग, किसका रोग बेटा, मूंगफली का टिक्का रोग। और टिक्का रोग में कोई नहीं आ ना अंगमारी आ रहा, ना पत्ती धब्बा, ना झुलसा, कोई वर्ड ही नहीं आ रहा, तो ये अलग याद कर लो। क्वेश्चन उल्टा पूछ लेंगे आपसे पीईटी या आदि एग्जाम में, बताओ टिक्का बीमारी किसमें होती है, तो मूंगफली में होती है, उल्टा पूछ लेंगे। अरे कुछ भी पूछे, टिक्का मूंगफली में पूछ रहे हैं या मूंगफली में टिक्का, अगर आप एग्जैक्ट याद है तो क्या क्या दिक्कत है, और कौन करेगा, कवक करेगा, आंसर करो। वो कवक में कौन से टाइप का है, झुलसा टाइप का है, बात एकदम पक्की बात है, धब्बे आएंगे। और रियल में टिक्का बीमारी स्टडी करेंगे धब्बे ही आएंगे उसमें, ठीक है। जैसे मैंने बोला धान का झोंका रोग, झोंका माने ब्लास्ट, क्या माने बेटा, झोंका माने ब्लास्ट। अब क्वेश्चन आ गया झोंका बीमारी कौन है, झोंका से नहीं मार पड़ा, झोंका अंगमारी धब्बा ट्रिक बताई थी, झोंका नाम आपको कंफ्यूज कर देगा, तो इसलिए मैं दो एग्जाम्पल यहाँ अलग से डाल दिए, धान का झोंका, मूंगफली का टिक्का, दोनों ही स्पॉट डिसीज हैं, दोनों ही धब्बे वाली बीमारी हैं, दोनों ही इसमें आती हैं, दोनों ही कौन करेगा, कवक करेगा। बहुत पूछे झोंका बीमारी कौन सी फसल में होती है, तो चाहे अभी ऐसे पूछ लें चाहे ऐसे पूछ लें, आपको एग्जैक्ट याद होना चाहिए। अब आया किट्टी बीमारी पे, किट को रस्ट बोलते हैं, इसे ग्यूरी बीमारी बोलते हैं, गेहूं का किट, ज्वार का किट, बाजरे किट, ये कोई बीमारी हो तो हम क्या लगा देंगे, गेहूं, ज्वार आदि का किट। बस आप कुछ मत करना, आप तो ये देख लेना किट आ गया या रस्ट आ गया, टिक करो। मैं फिर बोल रहा हूँ एक चीज़, मैं सबकी बात नहीं कर रहा, कुछ ऐसी फसल भी हैं जहाँ रस्ट कवक नहीं करता, मेरी बात सुनना, ठीक है। जैसे मैं एक एग्जांपल देता हूँ, जैसे हम शैवाल पढ़ेंगे, शैवाल को अपन कहते हैं क्या, ऐसे इसको बोलते हैं अंग्रेजी में माइको, ऐसे बेटा इसको बोलते हैं लैटिन में क्या, फाइको, अंग्रेजी में कहते हैं एल्गी। ऐसे ये फंगस है, ऐसे इसको बोलते हैं एल्गी। लेकिन इसका नाम जो है, जैसे इसका साइंटिफिक नेम है माइको, ऐसे इसका नाम है फाइको, तो इस वजह से इसको फाइकोलॉजी भी कहते हैं। ये बहुत क्वेश्चन आता है एग्जाम में। बताइए फाइकोलॉजी में किसका अध्ययन, तो शैवाल का अध्ययन। माइकोलॉजी में किसका अध्ययन, कवक का अध्ययन। पूरी बात सुनना। ऐसे मैंने बोला किट आ जाए तो कर दो कवक, पर मैं ये भी बोल रहा हूँ सब जगह मत यूज करना, आपको स्टडी थोड़ी करनी पड़ेगी। नाइन्टी परसेंट यहाँ कवर हो गया, बाकी आप जैसी किताब पढ़ेंगे, बुक्स पढ़ेंगे, नोट्स पढ़ेंगे, आपको वहाँ अफवाह मिल जाएंगे, वहाँ नोट डाउन अलग करते रहना। ऐसे मैं एग्जाम्पल दूँ, ऐसे यहाँ चाय कॉफ़ी का लाल किट, अब मैंने किट यहाँ बोल दिया, अब आपने ये समझ के ये मत कर देना, क्योंकि यहाँ देखो चाय कॉफ़ी का लाल किट कौन कर रहा है, शैवाल। अब आप किट हमेशा वहाँ मत कर लेना, ठीक है, ये इसलिए पढ़ना पड़ेगा इसके लिए। तो चाय कॉफ़ी का कौन सा बेटा? लाल किट माने रेड रस्ट। कौन सा बेटा? रेड रस्ट। ये कौन करेगा? ये करेगा शैवाल। गेहूं का किट कौन करेगा? ये करेगा कवक। This is a mycology, phycology, but maximum disease plant में करता है कौन बेटा? कवक। इसीलिए तो सबसे ज्यादा हम पढ़ते हैं फंजीसाइड। हम जब पढ़ेंगे रोकथाम पढ़ेंगे तो वहां पढ़ेंगे कवकनाशी का वर्गीकरण मेनली। तो कवकनाशी का क्यों पढ़ते हैं? क्योंकि मेनली बीमारी का है कवकनाशी। हालांकि पढ़ेंगे हम सब, हम नेमेटोडिसाइड भी पढ़ेंगे ऐसे तो और भी चीज पढ़ेंगे, पर मेनली पढ़ेंगे फंजीसाइड। ठीक है, अब यहाँ आ जाए विषाणु को बेटा अंग्रेजी बोलते हैं वायरस, और इस प्रकार इसका अध्ययन को बोलेंगे वायरोलॉजी। तो कोई बोले वायरोलॉजी में किसका अध्ययन, तो आप बोलेंगे वायरस विषाणु का अध्ययन। कहते हैं ब्रह्मांड की सबसे सूक्ष्मतम जो जीवित चीज है या अजीवित चीज है वो जी है। इसके कुछ लक्षणों में हमें भी अजीब गरीब लगते हैं। इसे कोई के जीवित है तो अजीवित के भी बहुत प्रमाण है। कोई बोले इसका मतलब ना तो ये जीवित है ना जीवित है। कोई बोले जीवित है तो अजीवित भी है। माने जीवित और अजीवित के बीच की कनेक्टिव लिंक है विषाणु। दुनिया की ब्रह्मांड की सबसे छोटा जीव विषाणु, दुनिया का ब्रह्मांड का सबसे शक्तिशाली जीव विषाणु, दुनिया का ब्रह्मांड का ऐसा जीव जो हर जगह रह सकता है, जिसको मारने में कठिनाई है, जो अपना रूप बदल सकता है, कहीं भी आ जा सकता है, किसी से नहीं मर सकता अधिकांशतः विषाणु। इसके लक्षण तो कुछ जगह ऐसा लगते हैं, ऐसा लगता है भगवान ना हो जाए, क्योंकि इसमें कई चीज़ें पाई जाती हैं जो दिखता भी नहीं है। इसमें कुछ ऐसा मटेरियल भी बहुत नहीं है कि इसके पाचन तंत्र श्वसन तंत्र सब हो, कुछ नहीं होता। ये प्लियोट्रॉफी इसमें मतलब इसमें प्लियोमॉर्फिज्म के गुण भी होते हैं, मतलब ये अपनी रूप को चेंज भी कर लेता है। अभी देखो कोरोना बीमारी चल रही है, इसके पहले एड्स बीमारी थी, अभी तक रोकथाम क्यों नहीं है? क्यों जैसे इलाज कुछ बनता है ये अपने ऊपर सिस्टम को चेंज कर लेता है, मॉडिफाइड हो जाता है, अलग टाइप से हो जाता है, जिसके लिए जो दवाई बनी है अब वो असर ही नहीं करती कि वो, वो चेंज हो चुका है। कोरोना बीमारी में यही तो हो रहा है। साइंटिस्ट एक हद तक सैंपलिंग करके करके प्रयोग करके ये पता कर भी लेते, चलो ये ऐसा करके ये हो इलाज हो जाएगा, लेकिन क्या होता है उस समय तो ये चेंज हो जाता है, फिर से टेंशन, इसलिए समय लग रहा है वैक्सीन बनने में। तो दुनिया की सबसे शक्तिशाली चीज़ यही है, सबसे छोटी सबसे शक्तिशाली। कौन कहता है छोटी चीज़ शक्तिशाली नहीं होता? पूछो इसको, इससे छोटी जीव कोई होता नहीं है, इससे शक्तिशाली जीव कोई नहीं बना। हम चाहे प्लांट की बात करें चाहे आदमी की बात करें, आदमी की बात करें मेडिकल में आप जाइए कभी, जितनी दवाइयाँ मेडिकल में हैं आप उनसे पूछना है कितनी बीमारी कितनी दवाइयाँ आपके पास हैं जो वायरो वायरस को दूर कर सकें, एक आध दवाई भी नहीं मिलेगी। जितनी बीमारी रखी होती ना जब बड़े बड़े मेडिकल में, जीवाणु के रोकने के लिए, इन्फेक्शन को, कवक के, बैक्टीरिया के, इनके, पर एक बीमारी नहीं है दुनिया में। अगर आपको वायरल इन्फ्लुएंजा हो जाए, जुकाम हो जाए, दवाई ऐसी कोई है क्या बाजार में? खाते ही जुकाम जो नहीं है। सिर में दर्द कैसा भी हो रहा हो तत्काल दर्द खत्म हो जाएगा, गारंटी है। दर्द हो रहा हो तत्काल, लेकिन जुकाम अगर वायरल इन्फेक्शन हुआ, दवाई कैसा भी दूध लगेगा नहीं, अपने आप ही जाएगा। इसका मतलब है बहुत शक्तिशाली चीज़ है। पौधे में भी, जब आदमी में, मनुष्य में, जंतु में बीमारी होंगी तो एक ही चीज़ है, precaution is better than cure. हम सावधानी बरते हैं वही बचाव है। ऐसा ही पौधे में होता है। हम रोकथाम के लिए एक तरीके बताएंगे बहुत सारे, लेकिन यहाँ केवल यही पढ़ रहे हैं कि वायरस क्या होता है, वायरस से रोग जब होंगे पौधे में कैसे पहचानोगे, लक्षण क्या है। तो बड़ा ट्रिक बता रहा हूँ, फटाफट सुने, ठीक है। कितनी अच्छी ट्रिक है देखो। कुछ लक्षण में उनको नाम लिख दूँ, जैसे पत्ती का छोटा रह जाना, ध्यान से सुनना है, छोटा रह जाना। जैसे बेटा नंबर दो, पत्ती का मुड़ जाना। जब नंबर तीन, पत्ती का मोज़ेक रोग या कोढ़ रोग। चौथा पॉइंट, या बांझ रोग। पांचवा पॉइंट, रोजेट रोग। तो आज के बाद ये पांच ट्रिक फटाफट माइंड में सेट कर लो। आज के बाद ऐसे ये पांच में से कोई भी चीज़ किसी फसल के बाद आ जाती है, टेंशन बहुत मत लेना, टिक करना, आगे बढ़ना। अंग्रेजी सुन लो उनकी, क्योंकि के बाद नाम इंग्लिश में आ जाता है इसलिए, ठीक है ना। जैसे इसको अंग्रेजी में क्या बोलते हैं सुन लो, जैसे छोटी पत्ती, छोटा रह जाना लिटिल लीफ, ठीक है बेटा। पत्ती का मुड़ जाना, मुड़ जाना माने इसे या तो हिंदी में तो चुर्रा मुर्रा, अंग्रेजी में कहते हैं curl, curl disease, curl leaf या लीफ कर्ल। कोढ़ रोग माने मोजाइक, बांझपन माने स्टर्लिटी, और रोजेट माने रोजेट माने क्या बात कर रहे हैं इसकी। आज के बाद कहीं भी आ जाए, आम की पत्ती का छोटा हो जाना, नींबू की पत्ती का छोटा हो जाना, इस फसल की पत्ती का छोटा हो जाना, भैया कुछ भी बोल दे, टेंशन ज़्यादा मत लेना, छोटा पत्ती हो जाना देसी जी विषाणु, बात खत्म। एक अपवाद है, वो आपको तकलीफ करेगा। अब मैंने पूछ दिया कि बताओ ये फसल इसकी पत्ती छोटी हो जाना तो टेंशन आज खत्म हो गई ना, आज ट्रिक मारना पड़ेगी, छोटी हो जाना, लिटिल लीफ आ गया, little leaf in tobacco, little leaf in mango, little leaf in citrus, अरे ठीक है बारिश करेगा, एक दो को छोड़ देना।
और किसको छोड़ देना वो देख लो। बैगन, पहले माइकोप्लाज्मा क्या है उसको सुन लो पहले। माइकोप्लाज्मा को बोलते हैं अपन क्या, एमएलओ भी बोलते हैं इसको, कई बुक में इसको पीपीएलओ भी बोलते हैं। एमएलओ का नाम सुन लो फटाफट, जगह नहीं मेरे पास। अच्छा आपको दिख तो रहा है वहां पे, देख लो एक बार फटाफट, वहां तक दिख पा रहा है क्या बेटा आपको? हाँ चलो दिख रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो एमएलओ का बेटा फुल फॉर्म क्या होता है? माइको, फटाफट लिख लो अगर कॉपी पेन है तो। एम माने myco, M like organism, myco like organism. PPL को नाम लिखो, पी माने प्लूरो, पी माने mnemonic, pleuro mnemonic, mnemonic P silent होता है निमोनिया में, तो पी साइलेंट है, पी इसमें है, ठीक है। तो प्लूरो नेमोनिक, एल माने लाइक, ओ माने ऑर्गेनिजम्स, एस क्यों लगाया, ऑर्गेनिजम्स की बात कर रहे हैं, ठीक है। ये क्या होता है, ये इससे थोड़ा बड़ा, वायरस से थोड़ा बड़ा और जीवाणु से थोड़ा छोटा होता है, और सभी पत्ती छोटी करेगा विषाणु। बस यहां छोड़ देना, कहां छोड़, यहां छोड़ देना, बैगन में व शकरकंद में पत्ती का छोटा रह जाना, पत्ती का छोटा रह जाना, बस बेटा ये छोड़ देना, बस ये ज्यादा पूछते, बैगन तो बहुत पूछता, बता लिटिल लीफ इन ब्रिंजल, अब बच्चा लिटिल लीफ सोचते ये लगा देता, आंसर उसका ये था। तो हर जगह काम नहीं आती, पर अगर पढ़ते जाएंगे ना तो महसूस करना स्टार्ट करते हैं, अरे यहाँ यहाँ जो चेंज अलग है, यहाँ चेंज करना है हमें, समझ रहे बात को आप? तो बैगन में पत्ती का छोटा हो जाना माइकोप्लाज्मा, अदरवाइज सभी में पत्ती छोटी हो जाए तो विषाणु। एक और पढ़ लेते जब देख ही लिया है माइकोप्लाज्मा तो इसके अलावा एक एग्जाम्पल और याद कर लो, अच्छा वाला एग्जाम्पल है, जैसे कि शकरकंद, नहीं देखिए बेटा तो लिख लेना फटाफट है, जैसे कि मूंगफली, आलू में बिचेज ब्रूम, कौन सी बीमारी बेटा? बिचेज ब्रूम। तो कुछ नहीं, बैगन शकरकंद में माने स्वीट पोटैटो में little leaf and sweet potato and ground nut and potato में bitches broom disease due to किसकी वजह से हो रही है बेटा? माइकोप्लाज्मा। तो यहाँ आ जाते हैं फटाफट। तो छोटी पत्ती दिख जाए करो विषाणु, मुड़ जाना, कर्ल हो जाना, चुर्रा मुर्रा मैंने बोला कि मिर्च की little leaf curl in capsicum, या फिर चुर्रा मुर्रा इन कैप्सिकम माने मिर्ची में हो जाना। अरे लगाओ ना यार फटाफट, कौन सा विषाणु?
कोड़ हो जाना, अरे कितने बार मोजाइक आया, येलो वीन मोजाइक, भिंडी का येलो वीन, अरे पीला पत्त वर्ण छोड़ो, बाद में मोजाइक आ गया ना, मोजाइक उर्द सेम का मोजाइक रोग, कद्दू का मोजाइक रोग, अरे मोजाइक है, पीला मोजाइक है, मोजाइक है ना, करो ना आंसर। बांझपन, अरहर का बांझ रोग, स्टलिटी इन पीजन पी, अरे स्टलिटी आया बांझ आया तो करो ना। रोजेट, तंबाकू की पत्ती का रोजेट हो जाना, रोजेट माना आगे सकरी पीछे चौड़ी, rosette disease in this this this, अरे आंसर करो ना उसका विषाणु, तो रोजेट हो, कर्ल हो, लिटिल लीफ हो, मोजाइक हो, स्टलिटी हो, दिस सब किससे ट्रिक है, विषाणु की, ठीक है। अब बात है जीवाणु, इसको अंग्रेजी में कहते हैं बेटा बैक्टीरिया। पूरी बात सुनना, तो मेरी बात सुनो, बैक्टीरियोलॉजी, तो इसके अंदर क्या बोलेंगे, तो आपने बोला bacteriology means study of bacteria, जीवाणु का अध्ययन। कुछ खास लक्षण ट्रिक तो नहीं है, पर कुछ एग्जाम्पल अभी के भी याद करो फटाफट। जैसे ही एक एग्जाम्पल इसका मत भूलना कभी, बहुत आया हुआ है। एक है कपास का काली डंडी रोग, कौन सा? कपास का काली डंडी रोग, डंडी रोग में black arm, black arms disease, हमें काली भुज रोग भी बोल सकते थे, काली भुज रोग किसमें हो रहा है बेटा जी? कपास में। उल्टा पूछ लेंगे, बताओ काली भुज रोग किस कौन सी फसल में हुआ? कपास में। आप ऐसे एक साथ में याद करो ना, कुछ भी याद है हमें आना चाहिए, व्यक्ति करेगा। एक और याद करो बेटा, नींबू का कैंकर, इसे बोले खर्रा डिसीज, ठीक है, तो ठीक है। तो ये डिसीज पर नींबू कैंकर हुआ या कपास का काली डंडी रोग हुआ, ब्लैक आर्म, काली भुज, ये किसकी वजह से होते, होते हैं? जीवाणु की वजह से हैं। तो और भी आप नोट डाउन करें, जैसे कि आलू का ब्राउन रॉट, भूरा सड़न रोग, यहाँ देखो उल्टा हो गया, हम सड़न तो यहाँ सोचे सड़न तो यहाँ आ रहा है, पर कुछ मैंने क्या बोला, हर जगह यूज नहीं करना, हमें कुछ जगह रुकना भी है। जैसे आलू का भूरा सड़न रोग जीवाणु, धान का जीवाणु झुलसा जीवाणु, उर्द में उर्द मूंग आदि का तना स्टेम रॉट, तना सड़न रोग जीवाणु। तो कुछ जगह हमें थोड़ा ध्यान भी रखना है, ठीक है बेटा। अब सूत्रकृमि बताइए बेटा, इसको अंग्रेजी में क्या बोलते हैं सूत्रकृमि को? तो आपने बोला इसको बोलते हैं नेमेटोड।
तो भैया नेमेटोड के अध्ययन क्या बोले? नेमेटोडोलॉजी। सिंपल सी बात है, nematodology means study of nematode. अब एग्जाम्पल फटाफट सुन लीजिए, इनकी एग्जाम्पल बहुत इंपॉर्टेंट है, सुन लो एक बार, ठीक है। जैसे गेहूं का गैगला, इसे बोलते हैं सेहू, अंग्रेजी में कहते हैं इसको ईयर कोकल। जैसे कि टमाटर का मूल ग्रंथि, इसे बोलते हैं रूट नॉट। आपको दिख रहा होगा वैसे मेरे ख्याल से, बेटा नहीं दिखे तो फटाफट लिखते चलना, आपको नहीं दिखे तो थोड़ा देखते चलना, ठीक है। तो गेहूं का गैगला या सेहू रोग, इसे बोलते हैं ईयर कॉकल। टमाटर का मूल ग्रंथि रोग जैसे रूट नॉट, ठीक है। जैसे कि मैं बोलूं जौ का मौल्या रोग, जौ क्या मौल्या रोग, तो ज़्यादा नहीं, कुछ एग्जाम्पल हैं, आप फटाफट याद कर लें। अगर आप ये याद कर लेंगे तो अधिकतर एग्जामों में से आपके इसमें से आ जाएगा। लेक्चर पहला है, हम जैसे जैसे आगे स्टेप बढ़ाएंगे हमें नॉलेज भी बढ़ता जाएगा, कॉन्सेप्ट भी बढ़ते जाएंगे। तो प्लीज़ बच्चों ये भूलना मत, बहुत इंपॉर्टेंट सेक्शन है। उसके अलावा आपसे बस इतना मेरी थोड़ा रिक्वेस्ट है, जितना मैं पढ़ाऊँ घर पे दो तीन बार उससे रिवाइज़ क्या करूँ। जितनी बार आप पढ़ेंगे आपके डाउट निकल के आएंगे, जितने डाउट आएंगे आप मुझसे पूछेंगे, मैं उनका जवाब दूंगा। इससे आप भी अपडेट रहेंगे, मैं भी अपडेट रहूँगा, ठीक है। उसके बाद अगर आपको वीडियो बहुत अच्छा लगा हो तो बेटा लाइक एंड कमेंट ज़रूर करना ही करना। उसके अलावा अपने जितने ग्रुप हैं आपके, प्लीज़ बेटा उन सभी में जितना आप शेयर करेंगे, वो हिंदी मीडियम वाला हो, हालांकि हमारी क्लास जो इन फ्यूचर में आएंगी वो सभी क्लास इंग्लिश की क्लास भी अलग से ऐड करने वाले हैं, अलग से करने वाले हैं। तो प्लीज़ चाहे आप कौन सी लैंग्वेज के हों, हिंदी या इंग्लिश कोई भी लैंग्वेज के हों, आप सभी बच्चों को बोलें कि वो सभी को जितना ज़्यादा हो सके सब्सक्राइब करें। और मुझसे अधिक जुड़ना हो, मेरी सब डिटेल लेनी हो कोचिंग के बारे में, मेरे बारे में, मैं क्या स्ट्रेटजी अपनाने वाला हूँ आपके एग्ज़ाम के लिए, वो यहाँ आपके डिस्क्रिप्शन में बहुत लिंक डली हुई है बेटा, आप वहाँ आके देख सकते हैं। उसके अलावा तीन जून से नए बैच स्टार्ट कर रहे हैं, ऑनलाइन लाइव क्लास स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है, तीन जून से। उसके मेनली स्टार्ट कर रहे हैं MPPAT जो मध्य प्रदेश में एग्जाम होता है, उसके CGPAT जो छत्तीसगढ़ में होता है, उसके JET JET जो राजस्थान में होता है। तो तीन मुख्य एग्जाम क्रैश कोर्स हो रहा है। उसके अलावा एक बैच स्टार्ट करें अकेडमिक का, और उसके अलावा एक बैच स्टार्ट करेंगे उसके जस्ट बाद कुछ दिनों ADO का, एग्रीकल्चर डेवलपमेंट ऑफिसर, जो हमारे एमपी में ADO के नाम से जानते हैं, लेकिन हर राज्य में अलग नाम से जाना जाता है, पर सिलेबस में सिमिलरिटी बहुत है, कुछ अलग है, लेकिन अब 90 परसेंट सिमिलर हर स्टेट का सिलेबस एक जैसा होता है। हम उसकी तैयारी करेंगे कई टीम के द्वारा, हमारे और भी मेंबर हैं, वो भी क्लास आपकी जल्दी लेने वाले हैं, ठीक है। थैंक यू बेटा, आप पूरा पढ़िएगा अच्छी तरह से। तो आज हमने बहुत डिटेल जानकारी ली, छोटी हालांकि लेक्चर ये पहला था जी, कुछ इसमें कॉन्सेप्ट वाली बात भी आई है, ट्रिक आई है, हम कैसे पता करेंगे, क्या बोलते हैं, कैसे पहचानेंगे, लक्षण भी देखें, ठीक है। अब हम इसके अलावा बहुत ही पढ़ने वाले हैं, जैसे हम आगे बढ़ते जाएंगे और रोग को आइडेंटिफाई करने के बाद रोग के माध्यम पढ़ेंगे, रोग का कंट्रोल पढ़ेंगे, कौन सा रोग किस फसल में उसकी स्पेशलिटी पढ़ेंगे, उसके लक्षण के साथ कंट्रोल कैसे करना वो पढ़ेंगे, रोकथाम पढ़ेंगे, हम और डिटेल में लेके चलेंगे इस चीज़ को, ठीक है। Thank you.